हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं होंडा की नई 125 सीसी स्कूटर के बारे में। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फाइनली दोस्तों, होंडा अपनी एक नई 125 सीसी सेगमेंट में स्कूटर को लॉन्च करने वाली है। इस स्कूटर को कब तक हमारे इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा, अगर लॉन्च किया जाएगा तो इसकी प्राइसिंग कितनी रहेंगी, साथ ही साथ इस स्कूटर में आप लोग को क्या कुछ फीचर्स मिलेंगे, उन सभी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग इस स्कूटर के लुक के बारे में बात करें तो आप ही लोग बताएं दोस्तों कि आप लोगों को इस स्कूटर का लुक कैसा लग रहा है। नीचे कमेंट बॉक्स पे अपना ओपिनियन ज़रूर लिखेगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को फीचर्स के बारे में बताऊं तो फीचर्स दोस्तों आप लोग को इसमें काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिलते हैं। जैसे दोस्तों इसमें आप लोगों को एलईडी लाइटिंग सेटअप दिया गया है। इसके अलावा तो आप लोग को इस स्कूटर में जो है फुल्ली डिजिटल मीटर कंट्रोल दिया जा रहा है, जिसमें कि दोस्तों आप लोग को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह ये सभी चीज़ें देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ दोस्तों इसमें जो आप लोग को सीबीएस यानी कि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम और डिस्क ब्रेक का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों इसमें आप लोग को स्मार्ट की का भी फीचर्स देखने को मिलने वाला है। और सेफ्टी वाइज दोस्तों साइड स्टैंड इंजन का टॉप सेंसर तो मिलेगा ही। इंजन दोस्तों आप लोग को इसमें 125 सीसी की दी जाएगी, जिसमें दोस्तों लगभग आप लोग को 8.4 bhp के आसपास में पावर और 10.3 Nm तक का टार्क देखने को मिलेगा, जो कि इस स्कूटर की माइलेज है ये अराउंड आप लोग को 50 के आसपास में देखने को मिलेंगे। प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो लगभग दोस्तों एक लाख रुपए से लेकर एक लाख दस हज़ार रुपये के आसपास में इस स्कूटर की प्राइसिंग रह सकती है। बाकी लॉन्च के बारे में बात करी जाए तो इस स्कूटर को दोस्तों ऑलरेडी लॉन्च किया जा चुका है, लेकिन दोस्तों हमारे इंडिया के बाहर इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च किया गया है। बाकी दोस्तों ये जल्द से जल्द यानी कि कुछ ही महीनों के अंदर हमारे इंडियन मार्केट में भी लॉन्च हो सकता है। बाकी आपका क्या ओपिनियन है इस स्कूटर को लेकर की क्या ये स्कूटर हमारे इंडियन टू व्हीलर मार्केट पे आनी चाहिए या फिर नहीं आनी चाहिए? इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।